Hello guys, welcome back to Filmi Friday. दोस्तों, एक जैसे टाइटल के साथ बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री में अभी तक कई फिल्में बन चुकी हैं। बस फर्क रहा तो इनकी स्टोरी लाइन, स्टार कास्ट या फिर टॉपिक का। लेकिन इनमें से कुछ फिल्में सक्सेसफुल रही तो कुछ फिल्मों को ऑडियंस ने नकार दिया। आज की इस वीडियो में हम बॉलीवुड की उन्हीं top 10 फिल्मों के बारे में बात करेंगे जिनके टाइटल को लेकर कई फिल्में बनी, लेकिन इनकी स्टोरी लाइन काफ़ी अलग थी। दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे फिल्म Dilwale के बारे में, जो कि रिलीज हुई थी 1994 में। फिल्म में अजय देवगन और सुनील शेट्टी मेन रोल में थे। फिल्म ऑडियंस को काफ़ी पसंद आई और बॉक्स ऑफिस पर भी कामयाब रही। इसके बाद 2015 में रोहित शेट्टी ने Dilwale नाम से एक फिल्म बनाई थी, जिसमें शाहरुख खान और वरुण धवन को देखा गया था, लेकिन ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ज़्यादा कामयाब नहीं हो पाई। अगली फिल्म है आंखें। बॉलीवुड में आंखें टाइटल के साथ टोटल 4 फिल्में बन चुकी हैं। इनमें से एक फिल्म रिलीज हुई थी 1950 में, जिसमें भारत भूषण मेन रोल में थे। फिल्म काफ़ी अच्छी रही और बॉक्स ऑफिस पर भी कामयाब रही। इसके बाद साल 1968 में भी आंखें नाम से ही एक फिल्म रिलीज हुई थी, जिसमें धर्मेंद्र लीड रोल में नजर आए थे। ये फिल्म ऑडियंस को बेहद पसंद आई और उस साल की मोस्ट प्रॉफिटेबल फिल्म भी बनी। इसके बाद 1993 में भी आंखें आई थी, जिसमें गोविंदा और चंकी पांडे को देखा गया था। फिल्म में गोविंदा डबल रोल में नजर आए थे। फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर बड़ी कामयाबी मिली और उस साल की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म भी बनी। दोस्तों, 2002 में भी आंखें टाइटल के साथ एक फिल्म रिलीज हुई थी। इस फिल्म में अक्षय कुमार, परेश रावल, अर्जुन रामपाल और अमिताभ बच्चन को भी देखा गया था। हालांकि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर तो ज़्यादा कामयाब नहीं हो पाई, लेकिन बाद में इसे टीवी पर खूब पसंद किया गया और आज भी ये लोगों की फेवरेट फिल्मों में से एक है। गाइस, अब बात करेंगे फिल्म golmaal के बारे में। बॉलीवुड में golmaal नाम से अभी तक 2 फिल्में बन चुकी हैं। इनमें से सबसे पहले साल 1979 में golmaal रिलीज हुई थी, जिसमें अमोल पालेकर लीड रोल में नजर आए थे। फिल्म ऑडियंस को इतना पसंद आई कि बाद में इसे कल्ट का स्टेटस भी दिया गया। ऑडियंस आज भी इस फिल्म को देखना पसंद करती है। 2006 में भी कॉमेडी फिल्म golmaal रिलीज हुई थी, जिसका डायरेक्शन रोहित शेट्टी ने किया था। फिल्म में अजय देवगन, अरशद वारसी, तुषार कपूर और शर्मन जोशी मेन रोल में थे। ऑडियंस के बीच ये फिल्म काफ़ी पॉपुलर हुई और इसी वजह से अभी तक इसके 3 सीक्वल भी बनाए जा चुके हैं, जिनके बारे में डिटेल में एक वीडियो आपको हमारे यूट्यूब चैनल में मिल जाएगा। वैसे इस सीरीज का चौथा सीक्वल भी पाइपलाइन में है, जो इसी साल रिलीज किया जा सकता है। दोस्तों, अगला टाइटल है Hera Pheri. सबसे पहले 1976 में Hera Pheri नाम से एक फिल्म आई थी, जिसमें विनोद खन्ना और अमिताभ बच्चन लीड रोल में थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था प्रकाश मेहरा साहब ने। ऑडियंस को फिल्म काफी पसंद आई और बॉक्स ऑफिस पर भी कामयाब रही।
इसके बाद साल 2000 में भी हेरा फेरी नाम से एक फिल्म रिलीज हुई थी। ये भी एक कॉमेडी फिल्म थी, लेकिन स्टोरी लाइन काफ़ी अलग थी। फिल्म में अक्षय कुमार, सुनील शेट्टी और परेश रावल मेन रोल में थे। हेरा फेरी 1989 में आई मलयालम फिल्म रामजी राव स्पीकिंग की ऑफिशियल रीमेक थी और हेरा फेरी के अलावा भी इस फिल्म के कई रीमेक बन चुके हैं, जिनके बारे में मैं डिटेल में एक वीडियो बना चुका हूं, एक बार ज़रूर देखें। बात करें फिल्म हेरा फेरी की तो ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर उतनी कामयाब नहीं हो पाई थी, लेकिन बाद में टीवी पर इसे इतना पसंद किया गया कि इसे कल्ट का स्टेटस दिया गया। गाइस, अब बात करेंगे बादशाह नाम की फिल्मों के बारे में। सबसे पहले 1964 में बादशाह नाम से एक फिल्म रिलीज हुई थी, जिसमें दारा सिंह लीड रोल में थे। इस फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के आंकड़े अवेलेबल नहीं है। बात करें दूसरी फिल्म की तो 1999 में एक और बादशाह आई थी। इस फिल्म में शाहरुख खान लीड रोल में थे और इस फिल्म का कुछ प्लॉट और काफ़ी सारे scenes Hollywood film Nick of Time, Rush Hour और मिस्टर नाइस गाय से कॉपी किए गए थे। बादशाह बॉक्स ऑफिस पर ज़्यादा कामयाब नहीं हो पाई, लेकिन बाद में इसे टीवी पर काफ़ी पसंद किया गया था। दोस्तों, बॉलीवुड में दोस्ती नाम से भी अभी तक दो फिल्में रिलीज हो चुकी हैं। पहली फिल्म 1964 में आई थी, जिसमें सुशील कुमार सोमिया और सुधीर कुमार सावंत लीड रोल में थे। ऑडियंस की तरफ से इस फिल्म को शानदार रिस्पॉन्स मिला था और बॉक्स ऑफिस पर भी ये फिल्म कामयाब रही। फिल्म उस साल की तीसरी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म भी बनी थी। इतना ही नहीं, फिल्म को उस साल 6 फिल्मफेयर अवार्ड भी मिले थे। इसके अलावा 2005 में भी एक फिल्म दोस्ती आई थी, जिसमें अक्षय कुमार और बॉबी देओल को देखा गया था, लेकिन ये फिल्म ऑडियंस को पसंद नहीं आई और बॉक्स ऑफिस पर अपना बजट भी नहीं निकाल पाई। गाइस, अगली फिल्म है Agent Vinod. सबसे पहले 1977 में Agent Vinod नाम से एक फिल्म आई थी। इस फिल्म में महेंद्र संधू लीड रोल में थे। फिल्म ऑडियंस को काफी पसंद आई और बॉक्स ऑफिस पर भी कामयाब रही। इसके बाद साल 2012 में भी इसी टाइटल के साथ एक फिल्म रिलीज की गई, जिसमें सैफ अली खान को मेन रोल में देखा गया था। फिल्म में एक्शन सीक्वेंस काफ़ी अच्छे थे, लेकिन स्क्रीन प्ले और राइटिंग के चलते ऑडियंस ने फिल्म को रिजेक्ट कर दिया। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सक्सेसफुल नहीं हो पाई। दोस्तों, 1975 में दीवार नाम से क्लासिक फिल्म रिलीज हुई थी, जिसे दुनिया भर में खूब पसंद किया गया। यश चोपड़ा साहब के डायरेक्शन में बनी इस फिल्म में अमिताभ बच्चन और शशि कपूर मेन रोल में थे। ऑडियंस को फिल्म खूब पसंद आई और बॉक्स ऑफिस पर भी इस फिल्म ने कई रिकॉर्ड्स कायम किए थे। इसके अलावा इस फिल्म को उस साल 7 फिल्मफेयर अवार्ड्स भी दिए गए थे। फिल्म की ज़बरदस्त पॉपुलैरिटी को देखते हुए इसके कई भाषाओं में रीमेक भी बन चुके हैं और इसके बारे में डिटेल में एक वीडियो बनाया जा चुका है। इंटरेस्टेड है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल में जाकर के देख सकते हैं। इसके अलावा दूसरी दीवार 2004 में रिलीज की गई थी और मज़े की बात यह है कि इस फिल्म में भी अमिताभ बच्चन को ही देखा गया था। हालांकि पिछली फिल्म से इसका कोई कनेक्शन नहीं था। वैसे फिल्म में बिग बी के अलावा अक्षय खन्ना और संजय दत्त भी नजर आए थे। हालांकि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कामयाब नहीं हो पाई। दोस्तों, लिस्ट में अगला टाइटल है बागी। इस फिल्म में सलमान खान लीड रोल में थे। फिल्म ऑडियंस को काफ़ी पसंद आई और बॉक्स ऑफिस पर भी कामयाब रही। इसके बाद साल 2000 में भी बागी नाम से एक फिल्म आई थी, जिसमें संजय दत्त को देखा गया था।
ये फिल्म ऑडियंस को कुछ खास पसंद नहीं आई और बॉक्स ऑफिस पर भी नाकामयाब रही। टाइगर श्रॉफ स्टारिंग बागी भी आप सभी ने जरूर देखी होगी, जो कि तेलुगु फिल्म वर्षम की ऑफिशियल रीमेक थी और वर्षम के भी सभी रीमेक्स पर डिटेल में एक वीडियो आपको हमारे यूट्यूब चैनल में मिल जाएगा, अगर आप इंटरेस्टेड है तो ज़रूर देखें। वैसे बात करें टाइगर श्रॉफ की फिल्म बागी की, तो ये फिल्म ऑडियंस को काफ़ी पसंद आई थी और बॉक्स ऑफिस पर भी कामयाब रही। इतना ही नहीं, इस फिल्म की पॉपुलैरिटी को देखते हुए इसके 2 सीक्वल भी बनाए जा चुके हैं। दोस्तों, लिस्ट में 10वां और आखिरी नाम है फिल्म दोस्ताना का। दोस्ताना नाम से बॉलीवुड में पहली फिल्म 1980 में रिलीज हुई थी। इस फिल्म में अमिताभ बच्चन और शत्रुघ्न सिन्हा मेन रोल में थे। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कामयाब रही और उस साल की चौथी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म भी बनी। इसके अलावा 2008 में भी दोस्ताना नाम से एक फिल्म रिलीज की गई थी, जिसमें अभिषेक बच्चन, जॉन अब्राहम और प्रियंका चोपड़ा मेन रोल में थे। इस फिल्म को करण जौहर के प्रोडक्शन के अंडर बनाया गया था, जिसे ऑडियंस की तरफ से ठीक ठाक रिस्पॉन्स मिला। बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म अपना बजट निकालने में कामयाब रही। दोस्तों, इनमें से आपको कौन सी फिल्म सबसे ज़्यादा पसंद आई, कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। आज की जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।